तो आज का जो क्लास है वो है हमारा नेट, इसको बोलते हैं हम लोग नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेशन, राइट। तो आज हम नेट के बारे में पढ़ेंगे, नेट क्या है, कैसे काम करता है और किस लिए इसको यूज करते हैं, कहाँ पे इसका यूज होता है। तो नेट के बारे में आज हम पूरा जानने वाले हैं, जिसका पूरा नाम है, मैं यहाँ पर एडिट कर देता हूँ, नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेशन। ये काम कैसे करता है, तो जैसे स्टार्टिंग में हमने क्या किया था, एक नेटवर्क डिजाइन लिया था। तो यहाँ पे मैं एक नेटवर्क डिजाइन ले लेता हूँ, तो मैं इमेज ले लेता हूँ यहाँ पे, जस्ट वेट, मैं एक यहाँ पे इमेज ले लेता हूँ एंड इमेज से आपको मैं यहाँ पे क्लियर करा देता हूँ। ये आपके पास एक नेटवर्क डिजाइन है, राइट। तो अभी आप देखते हैं तो जो स्टार्टिंग में देखा था यहाँ पे पब्लिक एंड प्राइवेट, तो जो आपके राउटर के लैन इंटरफेस, यानी जो राउटर के आपके लैन इंटरफेस जहाँ से आपके पीसी कनेक्ट होते हैं, स्विच कनेक्ट होते हैं, वो होते हैं आपके प्राइवेट नेटवर्क। एंड एक होता है पब्लिक नेटवर्क। और मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि जो आपके राउटर होते हैं उनके पास दो तरह के एड्रेस होते हैं, एक पब्लिक एड्रेस होता है, एक प्राइवेट एड्रेस होता है। जो प्राइवेट प्राइवेट से कम्युनिकेशन करता है और पब्लिक पब्लिक से करता है। जब हम आईपी एड्रेस की क्लासेस भी कर रहे थे तो वहां पे हमने बात किया था कि पब्लिक एंड प्राइवेट आईपी के बारे में। पब्लिक आईपी पब्लिक से कम्युनिकेशन कर सकता है, प्राइवेट प्राइवेट से कम्युनिकेशन कर सकता है। तो यहाँ पे देखेंगे कि हमारी जो भी पीसी है, अभी जस्ट मैं आपको अपने पीसी दिखाऊं, रन कमांड में सीएमडी में मैं चेक करा देता हूँ आपको, आईपी कॉन्फ़िग। तो इसकी जो आईपी है वो है 192.160.115.18, ये इसकी आईपी है, बट ये प्राइवेट आईपी है, ये हमारी पब्लिक आईपी नहीं है। हमारी पब्लिक आईपी क्या है, तो आप अपने ब्राउजर पर जाइए और यहाँ पे आप सर्च कर लीजिए what's my IP, what's my IP, and कोई भी एक साइट ओपन कर लीजिए यहाँ से और आपको अपना आईपी एड्रेस यहाँ पे दिख जाएगा। जस्ट वेट, ये आपका IPv6 है, यहाँ पे IPv4 address आ गए, ये आपकी आईपी एड्रेस है। यानी मैं अभी आपका क्लास ले रहा हूँ या कुछ भी चीजें मैं सर्च कर रहा हूँ तो किससे जा रही है हमारी, ये पब्लिक आईपी से जा रही है, ना कि हमारी प्राइवेट आईपी से। प्राइवेट आईपी क्या है हमारा, अगेन मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर सर्च करो आप आईपी कॉन्फ़िग, ये आपकी आईपी है प्राइवेट आईपी, बट रिक्वेस्ट किससे जा रही है, पब्लिक आईपी से। तो यहाँ से काम कैसे करता है इसको थोड़ा सा समझते हैं हम लोग।
अब सपोज ये हमारा पीसी है और इसकी आईपी है 192.168.115.18। ये था ना हमारा पीसी का आईपी, ये हमारे पीसी का आईपी है। अब मैंने क्या किया, अपने पीसी पे मैंने यहाँ पे यूट्यूब, फेसबुक या क्लास प्लस या जो भी मैं क्लास ले रहा हूँ icnt college में यहाँ पे ओपन कर रहा हूँ। तो हो क्या रहा है, यहाँ पे एक छोटा सा पैकेट क्रिएट हो रहा है, एक छोटा सा यहाँ पे पैकेट क्रिएट हो रहा है, एक छोटा सा एक पैकेट क्रिएट होगा और इसमें जो भी आप रिक्वेस्ट करेंगे, रिक्वेस्ट एंड जो भी आपकी आईपी एड्रेस रहेंगे, सभी चीजें क्या होंगी, ये क्रिएट हो जाएंगी आपके एक छोटे से पैकेट के अंदर। और ये पैकेट यहाँ से मूव होते हुआ कहाँ जाएगा, आपके राउटर के पास, राइट। एंड राउटर के पास जैसे आएगा, राउटर चेक करेगा कि ये रिक्वेस्ट क्या है, कहाँ जाना चाहता है। तो राउटर जैसे चेक करेगा इसके अंदर तो देखेगा यहाँ पर प्राइवेट आईपी है और ये क्लास प्लस या यूट्यूब को सर्च कर रहा है, ये तो पब्लिकली है। तो राउटर क्या करेगा, इस प्राइवेट आईपी को यानी इस पीसी का प्राइवेट आईपी को रिमूव करके अपना पब्लिक आईपी इसके अंदर मेंशन करके और सर्वर के पास भेजेगा जो भी हम चीजें यूज करना चाहते हैं। और फिर जैसे रिस्पॉन्स मिलेगा वो हमारे डायरेक्ट राउटर को मिलेगा एंड राउटर फिर से चेक करेगा कि ये किसके द्वारा रिक्वेस्ट आया था, फिर ये क्या करेगा, इसको रिटर्न प्रोवाइड कर देगा। जैसे मैं आपको क्लास में बता चुका हूँ पहले, तो यही होता है हमारा नेट ट्रांसलेशन करने का काम करता है। यानी जो भी हम अभी क्लास ले रहे हैं वो हमारी ये प्राइवेट आईपी से ना जाके हमारी पब्लिक आईपी से क्लासेस हो रही है या जो भी चीजें हो रही हैं अभी सभी हमारी पब्लिक आईपी से हो रही है। तो यहाँ पे बात करेंगे नेट यानी जो नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेशन है कितने टाइप का है, कैसे काम करता है और उसको कैसे कॉन्फ़िगर भी करते हैं। यहाँ पे सभी चीजें जानने वाले हैं वन बाय वन करके, राइट। तो बेसिकली अगर टाइप्स ऑफ नेट की बात करें हम, टाइप्स ऑफ नेट, नेट कितने टाइप के होते हैं? तो बेसिकली नेट जो आपके होते हैं वो 3 टाइप के होते हैं। फर्स्ट वन होता है आपका स्टैटिक नेट, दूसरा होता है आपका डायनेमिक नेट एंड थर्ड होता है आपका पैट नेट। तो आपके 3 टाइप के नेट होते हैं, static NAT, dynamic NAT and PAT NAT. तो यहाँ पे वन बाय वन करके बात करते हैं। स्टैटिक नेट क्या है? स्टैटिक नेट को आप ऐसे समझ सकते हो, ये 1 to 1 mapping करता है, 1 to 1। ये क्या करता है आपका 1 to 1 mapping, means कि अगर आपके पास एक पीसी है और इसको पब्लिकली जाना है तो क्या होगा, यहाँ पे कंपनी को एक पब्लिक आईपी परचेज करने पड़ेंगे, एक पीसी के लिए एक पब्लिक आईपी परचेज करना पड़ेगा, इसके लिए बोलते हैं इसको 1 to 1 map. Dynamic क्या है, तो डायनेमिक के अंदर हम एक पूल क्रिएट करते हैं, यानी एक पूरे हम रेंज को लेते हैं। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं आईपी एड्रेस रेंज, ऐसे इसको पब्लिक आईपी, पब्लिक आईपी रेंज, यानी हम क्या करते हैं इसमें एक रेंज को परचेज कर लेते हैं और उस रेंज को हम लोग डायनेमिकली प्रोवाइड करते हैं। जो भी पीसी उसे इंटरनेट यूज करना चाहे वो यूज कर सकता है अगर कोई आईपी फ्री है तो। एंड सबसे ज्यादा यूज जो होता है और जो अभी भी हम यूज करते हैं वो है आपका पैट नेट। ज्यादातर यही यूज होता है आपका पैट नेट, राइट। पैट नेट में क्या होते हैं, इसमें आपके सिंगल आईपी से single IP use to all PC, means कि इसमें एक सिंगल आईपी होता है और उसी को सभी पीसी यूज करते हैं। तो स्टैटिक नेट क्या है यहाँ पे समझ एक बार और क्लियर कर लेते हैं हम लोग। जैसे ये पीसी है, इस पीसी को पब्लिकली जाना है तो राउटर के पास एक आईपी है, बट यहाँ पे एक आईपी से काम नहीं चलेगा। अगर जैसे मुझे ये पीसी नंबर 1 को पब्लिकली एक्सेस करना है कोई चीज है, पीसी नंबर 2 को भी करना है, तो सबके लिए एक एक पब्लिक आईपी चाहिए। सबके लिए जो भी यहाँ पे यूज करना चाहते हैं इंटरनेट को या कुछ भी चीजें, उन सबके लिए वन बाय वन करके एक प्राइवेट आईपी के लिए एक पब्लिक आईपी चाहिए। अब चूंकि पब्लिक आईपी काफी कॉस्टली होते हैं, राइट। एंड डायनेमिक में क्या होते हैं, डायनेमिक में हम लोग एक पूल बना लेते हैं। पूल मीन्स कि यहाँ पे एक बार और अच्छे से क्लियर करते हैं, मैं यहाँ पे राइट ही कर देता हूँ। जैसे कि सपोज हमारे पास एक आईपी है 192.168.115.115.18। अब ये आईपी से हमने कुछ रिक्वेस्ट किया स्टैटिक नेट के थ्रू, तो इसके लिए क्या होगा, एक पब्लिक आईपी चाहिए, यानी इसके लिए एक प्राइवेट आईपी के लिए एक पब्लिक आईपी चाहिए। तो पब्लिक आईपी हमने कोई भी लेते हैं यहाँ पे, सपोज 202.20.20.10 ले लेते हैं, इसके लिए एक पब्लिक आईपी चाहिए, यानी एक प्राइवेट आईपी के लिए एक पब्लिक आईपी चाहिए। अब जैसे दूसरा कोई पीसी हो उसको भी इंटरनेट एक्सेस करना हो तो उसका आईपी है 192.168.1.10 है। आप चाहते हैं कि इस पीसी को भी इंटरनेट एक्सेस करने के लिए दे दें, तो इसके लिए भी हमें एक अलग से पब्लिक आईपी परचेज करने पड़ेंगे। पब्लिक आईपी यानी एक प्राइवेट आईपी, यानी एक कंप्यूटर के लिए एक पब्लिक आईपी चाहिए, इसे बोलते हैं static NAT 1-to-1 mapping. Dynamic में क्या होते हैं, जैसे 10 पीसी है तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे करेंगे 202.20.20.10 से लेके अगर हम 20 तक का रेंज हम परचेज कर लेंगे। अब हो जाएंगे यहाँ पे हमारे 10 पीसी, 10 पीसी इजीली हमारे कनेक्ट हो पाएंगे। जो भी 10 पीसी में से कोई भी एक पीसी अगर इंटरनेट यूज करना चाहते हैं तो इजीली यूज कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमने पूरा रेंज ले लिया, पूल ले लिया, इसको बोलते हैं पूल।
क्या है आपका पूल, यानी एक पूरा आपने क्या यहाँ पे पूल क्रिएट कर दिया। एंड पैट नेट में क्या होते हैं, ये आपके सिंगल टू ऑल होता है, यानी ये सिंगल आईपी से ऑल आईपी, यानी एक जो राउटर के पास अभी आईपी देख रहे हैं, ये जो है अभी आपका पैट नेट कॉन्फ़िगर है, एक पब्लिक आईपी है और उसी पब्लिक आईपी पे, एक ही पब्लिक आईपी पे सभी हमारे ये यूजर्स काम कर रहे हैं, जुड़ के काम कर रहे हैं। बट इसको डिवाइड कैसे करता है, ये डिवाइड करता है पोर्ट नंबर से, पोर्ट नंबर। और आपको मैं ऑलरेडी क्लास बता चुका हूँ, जब आपको पोर्ट नंबर चेक करना होगा तो आपको अपने कमांड प्रॉम्प्ट में जाना है। आपको कंप्यूटर एड्रेस क्लास में ये बता दिया गया है कि पोर्ट एड्रेस कैसे चेक करते हैं। यहाँ पे आपको लिखना है नेट स्टेट, तो आपके जो भी पोर्ट नंबर इनेबल आएंगे आपको यहाँ पे दिख जाएंगे क्या क्या हमारे पोर्ट ओपन है, कौन से पोर्ट वर्किंग में है या नहीं है। जस्ट वेट, राइट। अभी देखिए ये हमारी आईपी है 192.160.115.18 एंड लास्ट में कॉलन करके इसको 56169 कर दिया इसने। मीन्स कि ये हमारी आईपी है, एक ही आईपी से रिक्वेस्ट जा रही है, लेकिन इनको क्या किया इसने पोर्ट नंबर से अलग अलग कर दिया, पोर्ट नंबर सबको डिवाइड कर दिया है। यही होता है आपका पैट नेट। रिक्वेस्ट एक ही आईपी से जाएगा लेकिन सभी को पोर्ट नंबर से डिवाइड कर देगा, इसको बोलते हैं पोर्ट एड्रेस नेटवर्क ट्रांसलेशन। ये आपका डायनेमिक है। डायनेमिक में मतलब कि आपने यहाँ पर रेंज ले लिया, अब इसमें से किसी एक रेंज को किसी को भी प्रोवाइड कर सकता है, इसलिए बोलते हैं डायनेमिक नेट है। और ये होता है आपका स्टेटिक, जो कि 1-to-1 mapping के लिए होता है। तो इसको प्रैक्टिकली हम लोग इम्प्लीमेंट करके देखते हैं। आज हम देखेंगे स्टैटिक नेट को, कल हम देखेंगे डायनेमिक एंड पैट नेट को। स्टैटिक नेट पहले कॉन्फ़िगर कंप्लीट कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो सिस्को पैकेट ऐसा करना चलते हैं यहाँ से। ये सभी चीजें आपकी प्रैक्टिकली हैं, तो प्लीज आप लोग प्रैक्टिकली में ज़्यादा इन्वॉल्व रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिकल करने की कोशिश करिए, क्योंकि प्रैक्टिकल करेंगे तो ही आपको ये सभी चीज़ें क्लियर हो पाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दो राउटर ले लेता हूँ और यहाँ पे मैं WIC port को ऐड करता हूँ। सबसे पहले पावर ऑफ करूंगा, WIC 1T को मैं ऐड कर रहा हूँ। यहाँ पे केवल एक ही पोर्ट चाहिए हमें, ज़्यादा पोर्ट की नीड नहीं है, तो एक ही पोर्ट यहाँ पे हम ले लेंगे, ठीक है। तो ये आपका सपोज इंटरनेट का एरिया, ये एरिया आपका इंटरनेट का है। यहाँ पे हम सर्वर को इंस्टॉल कर देते हैं, दो सर्वर लगा देते हैं हम लोग, दो सर्वर हम लगा दिए यहाँ पे। और ये आपके कंपनी का नेटवर्क है और यहाँ पे एक स्विच लगा लेते हैं हम लोग, एंड कुछ पीसी को भी ऐड कर लेते हैं, राइट। और सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबको कनेक्ट कर लेते हैं ऑटोमेटिक वायर से। मैं कनेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से, ठीक है, ये कनेक्ट हो गए। अब यहाँ पे हम आईपी देते हैं, अपने पीसी की तरफ हम देते हैं आईपी, जो अभी रियल टाइम हमने चेक किया था। ये हमने चेक किया था 192.168.115.18 था, तो यहाँ पे 1 देते हैं, राइट। 18 हम किसी एक पीसी को दे देंगे। एंड इसके अलावा यहाँ पे हम देते हैं पब्लिक आईपी। पब्लिक आईपी क्या देते हैं हम, चेक कर लेते हैं हम लोग एक बार अगेन फिर से क्या था हमारा सिस्टम का आईपी। यही आईपी हम लोग दे लेते हैं, ठीक है, कोई भी आईपी दे सकते हैं आप। इसी आईपी को कॉपी कर लेते हैं, यही आईपी हम लोग देंगे। चलिए पेस्ट कर लेते हैं। ओके, ये यहाँ पे व्हाइट कलर में आ रहा है, ओके आ गया, राइट। ये आपके पास पब्लिक आईपी है, बट इसको एडिट कर लेते हैं। यहाँ पे हम 1 कर देते हैं, 1। ओके, ये चेंज नहीं हो पा रहा है, इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। अगेन मैं लेता हूँ 222.20.20.10 ऐसे मैं लेता हूँ, और इसको मैं देता हूँ यहाँ पे 222.20.20.11। और सर्वर को हम अलग आईपी देते हैं 15.0.0.1 एंड इसको भी देते हैं 15 नहीं, इसको देते हैं हम लोग 10.0.0.1। ये हम आईपी यहाँ पे साइन करने वाले थे। अभी हम केवल आईपी साइन करेंगे, उसके बाद देखेंगे नेट कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम आईपी साइन करेंगे, फिर नेट को कॉन्फ़िगर करना देखेंगे। तो सबसे पहले राउटर के हर एक इंटरफेस पे आईपी साइन कर लेते हैं। सिलाई मोड करते हैं, नो करते हैं, enable and config terminal, interface FA0/0 को सिलेक्ट कर लेते हैं। IP address 192.168.115.1 and 255.255.255.0, no shutdown, ठीक है। अब चलते हैं अपने दूसरे इंटरफेस पे, सीरियल पे। इंटरफेस SC0/0/0 पे भी आईपी देते हैं। आईपी एड्रेस क्या है, 202.20.20.10 एंड ये क्लास सी का रेंज है, तो 255.255.255.0, नो शटडाउन।
ठीक है, तो यहाँ भी हमने आईपी असाइन कर लिया। अब चलते हैं अपने दूसरे राउटर के ऊपर, यहाँ भी हम लोग आईपी असाइन कर लेते हैं। अभी केवल हम आईपी असाइन कर रहे हैं, ठीक है। Configure terminal and interface serial 0/0/0 है एंड आईपी एड्रेस है इस पे 202.20.20.11 and 255.255.255.0, no shutdown. ठीक है, हमने इसको नो शटडाउन कमांड दे दिया। अब यहाँ पे दो इंटरफेस और हैं, 0/0 है, 0/1 है, इस पे भी आईपी देना दे लेते हैं हम लोग। इंटरफेस FA 0/0 को देते हैं यहाँ पे आईपी एड्रेस 0/0 ये है आपका 15.0.0.1 है एंड 255.0.0.0 तो करते हैं no shutdown. And again interface FA 0/1 and IP address 10.0.0.1 and 255.0.0.0, no shutdown. ठीक है, तो हमने राउटर के हर एक इंटरफेस पे अभी हमने आईपी असाइन कर दिया है और ये हमारे सर्वर है, यहाँ भी हम आईपी असाइन करते हैं। डेस्कटॉप पे जाएंगे, आईपी पे जाएंगे, यहाँ पे आईपी असाइन कर देंगे हम लोग 15.0.0.2 and 15.0.0.1 default gateway है हमारा and desktop IP 10.0.0.2 and 10.0.0.1, ये इसका डिफॉल्ट गेटवे यानी राउटर का आईपी। हमने यहाँ पे सभी कनेक्शन कर दिया है, हमने हर एक पोर्ट पे आईपी असाइन कर दिया है। पीसी पे भी हम आईपी असाइन कर सकते हैं, स्टैटिक कर सकते हैं या आप डीएचसीपी के बारे में कर सकते हैं। चलिए स्टैटिक ही हम लोग कॉन्फ़िगर कर लेते हैं, 1.3 कर लेते हैं, 1.1 डिफॉल्ट गेटवे। ठीक है, मैं फास्टली सभी पीसी पे आईपी असाइन करता हूँ, उसके बाद आगे हम लोग बढ़ते हैं। ठीक है, पीसी नंबर 3 पे आ गए और 1.1 168। ठीक है, तो हमने पीसी पे भी हर एक पीसी पे हमने आईपी साइन कर दिया है। ओके, इस पे नहीं लिया आईपी इसने 1.1। तो क्या अभी ये पीसी इन सर्वर को पिंग कर पाएंगे? ओके, इस सर्वर का मैं नाम भी लिख देता हूँ यहाँ पे, ये है यूट्यूब सर्वर और ये आपका फेसबुक सर्वर, ये आपके पास दो सर्वर है, ठीक है, जिसको हम लोग कॉन्फ़िगर करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे इसके नाम को चेंज कर लेता हूँ। सर्विसेज जाना है, HTTP पे जाना है और इन सभी को रिमूव करके आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। ठीक है, यहाँ पे आप चीज़ें एडिट कर सकते हैं, अपना नेम और रिप्लेस कर सभी चीज़ें यहाँ पे आप लिख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। इन सबको एडिट भी कर सकते हैं आप। index.html ये भी हमारे रन होते हैं। तो यहाँ पे जहाँ पे सिस्को पैकेट ऐसा लिखा हुआ है, इसको आप रिमूव करके यहाँ पे आप जो भी सर्वर इंस्टॉल कर रहे हैं उसका नाम दे सकते हैं। जैसे मुझे यूट्यूब देना है तो मैं लिखूंगा youtube.com। ठीक है, अब मुझे दूसरे का चाहिए, दूसरे का भी हम ले सकते हैं। एडिट पे जाएंगे और ये रहा सिस्को पैकेट ट्रेसर, यहाँ से रिमूव कर देंगे। ठीक है, यहाँ लिख देंगे facebook.com, save कर देंगे इसे, यस एंड क्लोज। ठीक है, तो मैं यहाँ पे नाम इसलिए चेंज किया हूँ क्योंकि जब आप ब्राउजर से एक्सेस करें तो वहाँ पे वो नाम दिख जाए, नहीं तो आपको सिस्को पैकेट ऐसा लिखा हुआ आता है वहाँ पे। ठीक है, तो प्लीज़ आप लोग ये डिजाइन तैयार कर लीजिएगा और कोई भी डाउट हो गई, कोई भी दिक्कत होगा तो आप एक बार पूछ सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम करने वाले हैं कॉन्फ़िगरेशन, वो भी हम यहाँ पे करेंगे स्टैटिक नेट। मैं यहाँ पे अगेन लिख देता हूँ स्टैटिक नेट।
स्टैटिक नेट कॉन्फ़िगरेशन करने वाले हैं। कहाँ करेंगे? अपने राउटर पे, क्योंकि हमें बाहर राउटर के जो भी हमें परमिशन हमें नहीं मिल पाते, हमें अपने राउटर की इन्फॉर्मेशन हमें चीज़ें मिल पाती हैं। तो यहाँ पे हम बताएंगे हमारे पास कुछ पब्लिक आईपी भी है, प्राइवेट आईपी है। तो किसी एक पीसी के लिए हम यहाँ पे जैसे सपोज एक पीसी है हमारा, इसका आईपी है 1.3, यानी हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे स्टैटिक नेट को फॉलो करते हुए 192.168.115.3 के लिए हम यहाँ पे एक पब्लिक आईपी ले लेते हैं 222.20.20.5। ये इसके लिए हम पब्लिक आईपी ले लेते हैं कि जब भी इस आईपी से कोई रिक्वेस्ट जाएगी, यानी जो आपका 192.168.1.3 जो है, अगर इसके द्वारा कोई रिक्वेस्ट पैकेज आती है तो उसको कहाँ भेजना है, इस पब्लिक आईपी से। ये अपने राउटर को हम बता रहे हैं। तो इससे हमें अपने राउटर के ऊपर कॉन्फ़िगर करना होता है, ठीक है। तो वन बाय वन करके हम लोग कॉन्फ़िगरेशन को देखते हैं। चलिए राउटर पर आते हैं यहाँ पे एंड एग्जिट करते हैं। यहाँ करेंगे IP route and 0.0.0.0 space 0.0.0.0 to destination, मतलब कि यहाँ पे स्पेस करके आपको डेस्टिनेशन देना है। डेस्टिनेशन मीन्स कि जो आपके सर्वर के पास जो राउटर रहेगा उसका आईपी देना होता है। इसकी आईपी है 222.20.20.10, इंटर। ओके, क्या बोल रहा है ये? ओ, यहाँ पे शो आईपी राउट कर देख लेते हैं हम लोग, एग्जिट करके शो आईपी राउट एंटर करेंगे और यहाँ पे देखिए ये आपके राउट बन गया, यहाँ पे डायरेक्ट कनेक्ट हो गया सीरियल 0 से 202.20.20.10, 10 है और 32 है। ओके, अभी ये कनेक्शन नहीं बनाया है। अगेन एक बार ट्राई करते हैं हम लोग, कॉन्फ़िगर टर्मिनल IP route डेस्टिनेशन का, ओ सॉरी 11 है यहाँ पे, 11, यस। अभी देखिए इसने कनेक्शन बना लिया, क्योंकि ये बोला था यही राउटर है हमारा और इसी राउटर पे इसी का हम बना रहे हैं कनेक्शन, राइट। ये आपका डेस्टिनेशन का आईपी होना चाहिए। डेस्टिनेशन का आईपी क्या है, 202.20.20.11 है। अगेन एग्जिट करते हैं, शो आईपी राउट, यस, ये आपका बन गया, ठीक है। अब देखिएगा बिना राउटिंग प्रोटोकॉल कैसे हम दो राउटर को आपस में जोड़ पाएंगे नेट के माध्यम से। हमने यहाँ पे राउट कर दिया, तो क्या अभी ये पिंग करेगा इसको? नहीं करेगा। इसकी आईपी क्या है, इसकी आईपी चेक करते हैं हम, यहाँ पे 1.155.3 है, राइट, यानी ये इसकी आईपी है। और हम इसको बताएंगे, इस राउटर को बताएंगे कि अगर ये जो आईपी है 192.168.115.3 से अगर कोई रिक्वेस्ट आता है तो उसको भेजना किससे है, 202.20.20.5 से आगे भेजना है आपको। तो ये चीजें अपने राउटर को हमें बताना होता है कि हमारे पास कौन कौन से आईपी है, उसको किस एड्रेस पे और कैसे भेजना है, ठीक है। कॉन्फ़िगर टर्मिनल एंड यहाँ पे नेक्स्ट कौन चलाएंगे हम लोग, IP NAT inside source. Source क्या है, स्टैटिक है, स्टैटिक नेट कॉन्फ़िगर कर रहे हैं, तो हम लिखेंगे IP NAT inside source static and उसका आईपी जो हमारी स्टैटिक आईपी है क्या है, 192.168.115.3, ये हमारे पास आईपी है। और इसके लिए हमने एक पब्लिक आईपी ले रखा है, कौन सा है, 222.20.20.5 हमने ये आईपी ले रखा है। चलिए 202.20.20.5 ये हमारे पास आईपी है, एंड कर देंगे इंटर, राइट। एंड इसके अलावा क्या करना होता है, हमें अपने राउटर को बताना होता है इंटरफेसेस के बारे में कि कौन सा इंटरफेस हमारे इनसाइड में है और कौन सा इंटरफेस हमारे आउटसाइड में है। तो सिंपली आपको इंटरफेस सेलेक्ट करना पड़ेगा। इंटरफेस सीरियल 0/0/0 सेलेक्ट करेंगे, लिखेंगे IP NAT outside, ठीक, और right it IP NAT outside enter. यहाँ पे NET हो गया था, ठीक है, NAT लिखना है आपको, IP net outside, यानी जो सीरियल 0/0 है ये आपके आउटसाइड नेटवर्क के लिए है। एंड अगेन आपको एग्जिट करना है एंड इंटरफेस FA 0/0 select करेंगे, IP net ये आपका इनसाइड है तो लिखेंगे इनसाइड। बस सिंपल सा कॉन्फ़िगरेशन है।
अगर इसको चेक करना है कॉन्फ़िगरेशन को, एग्जिट करके आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, शो IP net translation करके आप देख सकते हैं। ये आईपी है 192.168.115.3। अगर इसके द्वारा कोई रिक्वेस्ट आता है तो ये इसके माध्यम से आगे उसको भेजेगा, ठीक है। तो चलिए अब पिंग करके देखते हैं। इस पीसी से कमांड प्रॉम्प्ट से पिंग करते हैं। किसको पिंग करते हैं? सर्वर को। इसकी आईपी क्या है सर्वर की? 15.0.0.2 है। चलो पिंग करते हैं 15.0.0.2, वेट। और मैं ये कहूँगा जब भी आप नेट कॉन्फ़िगर करें थोड़ा सा आप वेट कर लेना, क्योंकि थोड़ा सा स्लो कॉन्फ़िगरेशन होता है कभी भी नेट के अंदर। ओके, अभी देखिए कॉन्फ़िगरेशन नहीं हुआ, अभी कंप्लीट नहीं हो पाया है, थोड़ा सा स्लो वर्क करता है। ओके, यहाँ पे हमने पीसी के अंदर 1.3 असाइन किया है, 1.3, बट यहाँ पे हमने जो आईपी दिया है 115 दिया है। ओके, इसे एक बार और चेक कर लेते हैं, यहाँ भी 115 है। आप पीसी के आईपी को चेंज कर लेंगे, 115.3 है, ठीक है। और ये भी आपका 115.1 है। ये यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मिस्टेक हुई थी, तो I think सभी पीसी में ये होगा। ओ, सभी पीसी में मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। बाय मिस्टेक 115 की जगह पे 1 ओनली मेंशन हो गया था, जिसके वजह से इशू आ रहे थे। कोई नहीं होता है बाय मिस्टेक। इसका क्या है, 10 है, ठीक है। चलो अभी आईपी सभी सही हो गई। अगेन एक बार पिंग करके देखते हैं। हमने इसी को परमिशन दिया है, केवल 115.3 को परमिशन दिया है, तो केवल यही यहाँ पे पिंग कर पाएगा। अगेन पिंग करते हैं, ये देखिए अभी रिप्लाई मिल रहा है इसको। यानी यहाँ पे हम विदाउट राउटिंग प्रोटोकॉल हम नेट का यूज करके अपने दूसरे सिस्टम को हम यहाँ पे पिंग कर पा रहे हैं। अब इसका ब्राउजर एक्सेस भी कर सकते हैं। आप जाइए यहाँ पे ब्राउजर पे, ब्राउजर को क्लिक करिए, ओपन करिए।
और यहाँ पे उस आईपी को दीजिए। आईपी क्या है इसका, इसकी आईपी है 15.0.0.2 एंड इंटर करिए। देखिए यहाँ पे youtube.com यहाँ पे एक्सेस हो गया है। अगर आप यहाँ पे नेम को चेंज नहीं करेंगे, जैसे हमने यहाँ पे सर्विसेज जाके यहाँ पे किया था HTTP and यहाँ पे हमने जाके एडिट किया था सिस्को पैकेट पे आपने youtube.com लिखा था। अगर इसको नहीं लिखेंगे तो यहाँ पे सिस्को पैकेट ऐसा लिखा हुआ आएगा, जैसे जब हमने यहाँ पे एक्सेस करेंगे ब्राउजर में, और जैसे यहाँ पे उस आईपी को देंगे हम, जस्ट वेट, 15.0.0.2, तो यहाँ पे सिस्को पैकेट ऐसा ऊपर में लिखा हुआ आएगा। बट अगर आप नाम चेंज कर देंगे तो जो नाम वहाँ पे देंगे वही नाम यहाँ पे लिखा हुआ आएगा। ये आपका स्टैटिक नेट 1-to-1 mapping है, ठीक है। तो इसको एक बार आप कॉन्फ़िगर करेंगे, कॉन्फ़िगर करके ट्राई करेंगे।